भारत सरकार आयुष मंत्रालय ने पंडोह मंडी स्थित आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान व अस्पताल, जिसका निर्माण कार्य 2014 में आरंभ हुआ था। माननीय श्रीपद नायक जी ने उसका शिलान्यास मंडी आकर किया था। हमारे माननीय मुख्यमंत्री उसमें विधायक थे, वो भी इस कार्यक्रम में उपस्थित थे। ये लंबा समय व्यतीत हो गया, ज़मीन पथरीली निकली और उसका खर्चा दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। आज हॉस्पिटल का आधे से ज़्यादा काम लंबित पड़ा है। तो मैंने ये प्रार्थना माननीय आयुष मंत्री श्रीपद नायक से की थी और माननीय मुख्यमंत्री से भी दो बार मैंने चर्चा की, उन्होंने इसका निरीक्षण भी किया और केंद्र सरकार से उन्होंने आग्रह भी किया। ये बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान आयुष मंत्रालय का था और हिमाचल में केवल एकमात्र संस्थान मंडी पंडोह में है और इस संस्थान के खुलने से आयुर्वेदिक क्षेत्र में और ये जो मेडिकल टूरिज्म है उससे हिमाचल प्रदेश जुड़े, हमारा मंडी कुल्लू मनाली से जुड़े, इसी हेतु संस्थान का निर्माण किया जा रहा था। बारह करोड़ अठारह लाख की राशि खर्च हो चुकी थी, पैसा पीडब्ल्यू के पास नहीं था। अभी हाल ही में उनको पंद्रह अभी हाल ही में उनको तीन करोड़ तीस लाख की राशि जारी कर दी गई है ताकि उस लंबे काम को पूरा कर दिया जाए और पूरा हॉस्पिटल बने, संस्थान बने जो उसकी योजना थी। इसमें हॉस्पिटल के अलावा नौ पंचकर्मा व योग कुटीर कुटीर हट का निर्माण हो रहा है, होगा, जिसमें एक रोगी स्वतंत्र रूप से वीआईपी चिकित्सा सुविधा ले पाएगा। इस पंचकर्मा योग विशिष्ट चिकित्सा सुविधा को मेडिकल टूरिज्म से भी जोड़ा गया था ताकि लोग आएँ और यहाँ ठहरें, उनके लिए अच्छे हटों का निर्माण। तो ये राशि इसी कारण इसका खर्चा बढ़ा था। लेकिन मैं आज माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी का और अपने आयुष मंत्री आदरणीय श्रीपद नाइक जी का हृदय से धन्यवाद करता हूँ कि आज उन्होंने उन्नीस करोड़ सतवंजा लाख रुपए की राशि स्वीकृत कर दी गई है, जिसमें से पंद्रह करोड़ पचास लाख की राशि लोक निर्माण विभाग को दे जा दे जा चुकी है और बाकी राशि जैसे ही वो डिमांड कर, करेंगे वो राशि लोक निर्माण विभाग को दे दी जाएगी। और लोक निर्माण विभाग के चीफ इंजीनियर ने और उन अधिकारियों ने ये आश्वस्त किया है कि ये सारा कार्य हम छः महीने में पूरा करेंगे, पूरे संस्थान को बनाकर देंगे ताकि लोगों को सुविधा मिले, बाहर से भी टूरिस्ट आएँ और इस, इसकी सुविधा ले पाएँ, ये भी काम होने वाला है। तो एक बार पुनः इस धनराशि स्वीकृत कराने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी को और माननीय श्री पदनायक जी का मैं धन्यवाद करता हूँ और मंडी की जनता को बधाई देता हूँ कि ये बहुत बड़ा संस्थान छः महीने में तैयार होकर जनता को समर्पित होगा। तो हमें बहुत जैसी, बहुत ऐसी सुविधाएँ जिसके लिए हमारे लोगों को केरला जाना पड़ता था, बाहर के प्रदेशों में जाना पड़ता था, वो सारी सुविधाएं अब पंडोह इस हॉस्पिटल में मिलेगी। तो इसके लिए जनता को बहुत बहुत बधाई और माननीय पदनायक जी का, माननीय मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी का कोटि कोटि धन्यवाद।